नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी, इजी और एकदम ही बढ़िया सी मिठाई। तो होता क्या है कि मंग, हर मंगलवार मेरे पतिदेव दर्शन करने जाते हैं हनुमान जी के मंदिर और लाते हैं ये बूंदी के लड्डू। तो कभी-कभी तो ये मंगलवार से मंगलवार तक में ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन जब कभी कोई और मिठाई आ जाती है घर में ना, तो इनकी पूछताछ थोड़ा कम हो जाती है। इस वजह से ये रखे रह जाते हैं। और इधर बीच कई जगह से कुछ लड्डू वैसे भी आ गए, खुशी में आदमी लड्डू ही बांटता है ना, इसलिए। तो कुछ लड्डू मेरे पास इकट्ठा हो गए थे, चूँकि इन्हें खाया नहीं जा रहा था तो ख़राब तो ये नहीं होते हैं, बूंदी के लड्डुओं में ये खासियत है, लेकिन ये ऊपर से ड्राई हो गए थे, मतलब ऊपर की जो लेयर है वो एकदम हार्ड सी लग रही थी, तो इसे फेंकते भी नहीं बन रहा था और किसी को देते भी नहीं बन रहा था, क्योंकि जो चीज़ हम नहीं खा सकते हैं वो किसी को कैसे दे सकते हैं। तो इस वजह से मैंने बहुत ही अच्छी सी मिठाई बनाई है। तो लिया आधा लीटर दूध, जिस हिसाब से लड्डू थे उस हिसाब से मैंने दूध लिया है, अच्छी तरह से पकाकर उसे रबड़ी की तरह तैयार कर लिया है और बस गरम-गरम ही इस रबड़ी में मैंने लड्डू के चूरे करके डाल दिए हैं और धीमी आंच पर इसे चलाते हुए हल्के हाथों से चलाते रहेंगे, बीच-बीच में ऐसे दबाते रहेंगे। जो टुकड़े बन गए हैं, जो हार्ड हो गए हैं लड्डू के टुकड़े, वो धीरे-धीरे सॉफ्ट होने लगेंगे और इस रबड़ी के साथ एकदम घुल मिल जाएँगे। तो थोड़ी देर लगती है, पाँच से सात मिनट इसको अच्छी तरह से इसमें घुलने में रबड़ी के साथ। तो बस धीरे-धीरे देखिए ये एकदम घुलते चले जा रहे हैं और जो हार्ड वाला सरफेस था वो एकदम सॉफ्ट होता चला जा रहा है। और बस अच्छी तरह से इसे थोड़ी देर पका लेंगे और उसके बाद डालेंगे इसमें थोड़ा सा घी। तो थोड़ा घी मैं पहले डाल चुकी हूँ, अभी डाल चुकी थी, कैमरा ऑन नहीं था, और उतना ही घी मैंने फिर से डाला है। तो घी थोड़ा ही डालेंगे, जैसे एक चम्मच के लगभग इसमें घी पड़ गया है। तो इसे धीरे-धीरे जब चलाते रहेंगे तो ये बर्तन को एकदम छोड़ देगा और एक हलवे जैसा इसका कंसिस्टेंसी हो जाएगी। बस ऐसे चलाते हुए बस जब पूरा अच्छी तरह से सतह को छोड़ दे और एकदम हलवे के जैसा एकजुट होकर निकलने लगे, तब हमें गैस को कर देना है ऑफ। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर और ड्राई फ्रूट्स जो भी आप डालना चाहें। मैंने खरबूजे के बीज डाले हैं। और अगर आपको इस समय लड्डुओं से केवड़े की खुशबू आ रही है तब तो ठीक है, अगर नहीं आ रही है तो आप केवड़ा जल भी ऐड कर सकते हैं। तो इन लड्डुओं में खुशबू अच्छी आ रही थी, इस वजह से मैंने केवड़ा जल नहीं डाला है, क्योंकि ज़्यादा केवड़ा जल फिर अच्छा नहीं लगता है। तो उतनी खुशबू जो आ रही थी मुझे ठीक लगी। बस एक जो ये मिठाई के डिब्बे आते हैं ना एयर टाइट वाले, इसमें मैंने फैलाया है फॉयल पेपर और अच्छी तरह से इस मिक्सचर को फैला दिया है और ऊपर से अच्छी तरह से फ्लैट कर देंगे और पूरा बराबर कर देंगे। और बस अच्छी तरह से इसे दबाकर फिक्स कर देंगे। जितना मोटाई आपको रखनी हो उस हिसाब से आप सेट कर लीजिए। मैंने ऐसे कर लिया है और ऊपर से लगा दिया है चांदी का वर्क, जिससे कि ये बिल्कुल बाज़ार जैसी मिठाई लगती है और बिल्कुल कोई देखकर कह नहीं सकता है कि ये घर पे बनी है। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं डेकोरेट करने पर मिठाइयों को आप बाज़ार जैसा लुक दे सकते हैं, इससे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो बस बर्फ़ी को शेप में मैंने इसे काट लिया है और ठंडा होने के लिए रख देंगे। बस अच्छी तरह से ठंडा हो गया है, बर्फ़ी सेट हो गई है। मैं आपको एक पीस निकाल कर दिखा दे रही हूँ। बिल्कुल मिल, मिल्क पुडिंग का टेस्ट आता है इसमें से, क्योंकि बूंदी और रबड़ी का जो मिलकर टेस्ट आता है ना, गजब का होता है। बहुत ही अच्छा मुँह में घुल जाने वाली मिठाई तैयार है। तो अगर आपको भी ये समस्या आती है बूंदी के लड्डुओं के साथ, क्योंकि अक्सर घर में बूंदी के लड्डू जब इकट्ठा हो जाते हैं, जल्दी ख़त्म नहीं होते हैं, तब आप इस तरीके से बर्फ़ी बनाकर उसे यूज़ कर सकते हैं और यकीन मानिए कोई भी नहीं मानेगा कि आपने घर में बनाई है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। Take care friends and bye bye.